नमस्कार, मैं रोहित महाजन आज आपके सामने मैथ की कंडक्टर की फुली सॉल्व वीडियो लेके आ रहा हूँ। तो पहले हम मैथ के आंसर की चेक करेंगे, बाकी बाद में देखते हैं। तो बिल्कुल जी, पहला क्वेश्चन है हमारा, एक अधिकतम संख्या जो 900 से कम हो और 8 12 28 से विभाजित हो, भाजित हो, है ना। तो बिल्कुल जी 900 से कम है तो बड़ी लेनी है, तो 840 900 से कम है, तो आठ सौ चालीस, आठ सौ चालीस जो है वो 900 से कम है, ठीक है। और ये 8 से भी डिवाइड होती है, 12 से भी होती है और 28 से भी होती है, तो बिल्कुल सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी भिन्न सबसे छोटी है? तो देखिए भिन्न सबसे छोटी हमने जो सॉल्व की है तो हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर आया है, उन्नीस बटे छत्तीस का करेक्ट आंसर आ जाएगा, सबसे स्मॉलेस्ट भिन्न। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 600 किलोमीटर की यात्रा में एक मोटरसाइकिल साइकिल से एक घंटे में 20 किलोमीटर तेज चलती है ना, तो साइकिल इसमें मोटरसाइकिल से 15 घंटे ज़्यादा लेती है, तो तब मोटरसाइकिल की गति क्या है? तो बिल्कुल जी बाई ऑप्शन हमने ये क्वेश्चन किया है, ठीक है। तो बाई ऑप्शन जब क्वेश्चन किया है तो इसका आंसर हमारा जो है 40, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो ये काफ़ी लंबा क्वेश्चन है, तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल जो है करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 54, how many number up to 200 are divide by 4 and 3। तो आपने कुछ नहीं करना है, 200 को चार गुणा चार तीन बारह, बारह से डिवाइड कीजिए तो कहते हैं सोलह पॉइंट सिक्स सिक्स आ जाएगा, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक नगर की जनसंख्या 4% की वार्षिक बढ़ोतरी होती है ना जनसंख्या में, तो नगर में लोगों की संख्या पंद्रह या छः सौ पच्चीस है, तब अगले 3 वर्षों में नगर की संख्या, अब देखिए 4% बढ़ोतरी होती है तो यानी कि परसेंटेज आपने पढ़ी होगी, तो 4% बढ़ोतरी यानी कि 104 की बढ़ोतरी हुई, और 104% किसके बराबर होता है, तो 104% होता है छब्बीस बटे पच्चीस के बराबर। तो 3 साल पूछें तो छब्बीस बटे पच्चीस आपने 3 बार जो है इसको आप सॉल्व कर दीजिए, छब्बीस बटे पच्चीस, छब्बीस बटे पच्चीस, छब्बीस बटे पच्चीस, है ना। तो ये जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका जो है बिल्कुल ए ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा सतारह हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पानी के टैंक में वन बाई थर्ड भाग पैंतालीस लीटर पानी रखता है तो टैंक के आधे हिस्से में पानी की मात्रा क्या होगी? अब इसने क्या बोला है, यदि पानी के टैंक में वन बाई थर्ड पैंतालीस लीटर का है तो वन बाई थर्ड पैंतालीस है तो पूरा कितना है वन थर्टी फाइव, तो वन थर्टी फाइव पूरा है तो आधा पूछा तो आधा कितना होगा, डिवाइड बाई टू कर दीजिए तो सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनलाल शिमला से मंडी की यात्रा आधा हिस्सा 12 किलोमीटर प्रति आवर की चाल से तय करता है और बचा हुआ हिस्सा 36 किलोमीटर प्रति आवर से तय करता है, तो औसत चाल बताइए। तो इसका एक फार्मूला होता है two into X plus Y oblique X plus Y, ठीक है। तो टू इंटू बारह गुणा छत्तीस डिवाइड बाई बारह प्लस छत्तीस यानी कि फोर्टी एट। तो जब इनको सॉल्व करेंगे तो क्या आंसर आ जाएगा एटीन, ठीक है। तो दो दूनी चार, बारह दूने चौबीस और ये आ जाएगा अठारह, ठीक है। तो ए ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है आपका रेशो, तीन कारों की गति का अनुपात वन टू और फाइव है, तो किसी दूरी को तय करने के लिए कारों का अनुपात क्या होगा ना, तो इसमें क्या करते हैं, इसका एलसीएम लेना पड़ता है। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, one by one into one by, sorry ratio है ना, तो इसको हम कैसे लिखेंगे, वन बाई वन। अब एलसीएम फाइव और टू का क्या होता है, ten into ten, ratio one by two into ten, ratio one by five into ten, ठीक है। तो ये काटे तो टेन आ गया, दो पंजे दस, पाँच आ गया, पाँच दूने दस, दो आ गया, तो दस पाँच दो यानी कि सी बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, बी ऑप्शन है ना, दस पाँच दो। भाई साहब इन्होंने क्यूब पूछ लिया है, ठीक है। तो सबसे पहले आप याद रखिए ये कितने का क्यूब पूछा है, पाँच का क्यूब, तो पाँच का क्यूब किसके बराबर होता है, एक सौ पच्चीस के बराबर, तो सी ऑप्शन आपका सेवेंटी का सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब इसने क्या पूछा है कि बिना रंग वाले घन कितने होते हैं, तो याद रखिए नो कलर फेस का फार्मूला होता है एन माइनस टू का क्यूब, तो एन की वैल्यू क्या है, पाँच का क्यूब है, तो पाँच माइनस दो का क्यूब कीजिए तो तीन का क्यूब क्या होता है, तीन तीन होती है सताईस, तो बिल्कुल जी बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब टू कलर फेस पूछे हैं, ठीक है, तो टू कलर फेस का फार्मूला होता है N minus two into twelve, तो पाँच माइनस दो इंटू बारह, तो तीन इंटू बारह यानी कि छत्तीस, यानी कि डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, सिक्सटी एट का डी ऑप्शन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, केवल तीन काले रंग हुए पृष्ठ वाले घनों की संख्या कितनी है, यानी कि थ्री कलर फेस है ना, तो याद रखिए वो हमेशा आठ ही होते हैं, थ्री कलर फेस का कोई फार्मूला होता है वो हमेशा आठ रहेंगे, कोई भी क्यूब हो। नेक्स्ट है एक, केवल एक काले रंग हुए पृष्ठों की संख्या कितनी है, तो बिल्कुल जी ये होती है fifty four, A option correct answer आ जाएगा फिफ्टी फोर। तो आई होप आपको मैथ और रीजनिंग की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, सब दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. बाकी वीडियो मैं आपके लिए तुरंत लेके आ रहा हूँ।